इसने हजारों लोगों को संक्रमित किया है और संभव है कि विश्वभर में कई मिलियन लोगों को प्रभावित कर सकता है ये कोरोना वाइरस है क्या हो अगर आपको ये बीमारी हो जाए? ये आपके शरीर पर क्या असर डालेगा? अगर आपको ये हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए और आपके इससे बचने के क्या असान है आप देख रहे हैं क्या हो अगर और ये है क्या हो अगर आपको कोरोना वाइरस हो जाए कोरोना वाइरस या कोविड नाइनटीन जंगली जानवरों से शुरू हुआ कोरोना वाइरस बूनों से फैलता है अगर आपके आसपास कोई खास या छीक रहा है तो इसके काफी जादा आसार है कि आपको ये बिमारी हो सकती है शोद करता ऐसा भी मानते हैं कि कोरोना वाइरस किसी सता पर जिन्दा रह सकता है तो अगर आपने किसी संक्रमित सतह को चुआ है और फिर अपने मूँ पर हाथ लगाया है, तो शायद आप अपने आपको संक्रमित कर लेंगे तो अगर आप करोना वायरस का शिकार हो जाएं, तो आपको क्या करना चाहिए? इसके बहुत जादा आसार है कि आपको कुछ महसूस नहीं होगा, कम से कम तुरंट तो नहीं इसके लक्षण आपको महसूस हो, इसमें दो दिन से लेकर दो हफ़ते तक लग सकते हैं इसका मतलब आप सामाने रूप से जैसे रहते हैं वैसे ही रहेंगे और अगर आप किसी सपह पर खासते या छीकते हैं, तो इसकी संभावना है कि आप अंजाने में अपने अगल बगल बालों को संकर्मित कर सकते हैं और क्या होगा जब आप इन लक्षणों को वाकई महसूस करना शुरू कर देंगे? ये सब के लिए अलग-अलग होगा इस समय आपको कहीं बाहर नहीं निकलना चाहिए और बाकी लोगों से दूर रहना चाहिए हम आशा करते हैं कि आपके पास खाने का पर्याप्त सामान मौझूद है हाला कि बीमार रहना परेशान कर सकता है पर आप इस समय को अपने पसंदीदा नेट्फलिक्स शोज देखने में इस्तिमाल कर सकते हैं और अगर आप ऐसा नहीं कर रहे तो शायद आप सो रहे होंगे क्योंकि आपका शरीर अपनी पूरी ताकत ठीक होने में लगा रहा होगा आप सोचेंगे कि अब आप ठीक हैं पर यही समय है जब आपको निमोनिया हो सकता है अगर निमोनिया हो जाता है तो आपको सास लेने में तकलीफ होगी और आपके फेपणों और नाफ में और ज़्यादा बल्गम हो जाएगी, जिससे आपको और ज़्यादा खासी होगी. सास लेने में तकलीफ और सीने में दर्द और भी बढ़ता जाएगा. ऐसे भी आसार हैं कि आपको उल्टिया शुरू हो जाएगी. इन सब के साथ आप बहुत कमजोर और ठका हुआ महसूस करेंगे. आपके फेपड़े और ज़्यादा खराब होते जाएगे. कोरोना वाइरस के कुछ मरीजों ने स्थाई रूप से फेपणों को नुकसान और स्कारिंग का भी अनुभव किया है. पर कोरोना वाइरस के बारे में और भी बहुत कुछ है जो हम अभी नहीं जानते हैं. इससे कई और अंग भी प्रभावित हो सकते हैं. कई मरीजों के लिवर में भी दिक्कत के लक्षन देखे गए हैं. तो अगर आप इन में से किसी भी लक्षन का सामना कर रहे हैं, तो आप हॉस्पिटल जाना चाहेंगे. इस समय आपको कॉरंटीन यानि एक अलग जगा रखा जाएगा, ताकि आप किसी और को संक्रमित ना करें. दुर्भाग्य से डॉक्टर्स आपको गैरंटी नहीं दे सकते कि वो आपको ठीक कर देंगे. और कॉरोना वाइरस के लिए कोई वैक्सीन यानि टीका शायद अगले साल से पहले नहीं मिलेगा. पर वो आपको पेन किलर्स यानि दर्दनाशिक दवाईयां और काफी सारे तरल पदार्थ देकर आपको बहतर महसूस करानी की पूरी कोशिश करेंगे. जैसे जैसे समय बीतेगा, आपका शरीर शायद प्राकृतिक रूप से कुरोना वाइरस से ठीक हो जाएगा, पर ऐसा तब होगा जब आप एक स्वस्त इंसान हों. अगर ऐसा नहीं है, तो कुरोना वाइरस से और्गन फेलियर और फिर आपकी मौद भी हो सकती है. ऐसा देखा गया है कि जिन मरीजों को कैंसर और डाइबिटीज जैसी बड़ी बीमारिया हैं, उनके कुरोना वाइरस से मरने के ज़्यादा आसार होते हैं. तो अगर आपको कुरोना वाइरस हो जाता है, तो इसका मतलब तुरंत मौत हो जाना नहीं है. पर आपको इस बात का ध्यान लखना होगा कि आप दूसरे लोगों को संक्रमित नहीं कर रहे हैं. इसमें बुजर्ग और वो लोग जिन्हें पहले से स्वास समस्याएं हों, शामिल हैं. पर ज़्यादा तर लोग इससे बीमार पढ़ेंगे और बिना किसी ज़्यादा नुकसान के ठीक हो जाएंगे. ऐसी किसी चीज़ को आप कैसे रोख सकते हैं? अपने हाज धोते रहें. शायद भी आपको आम बात लग सकती है, पर वायरस को खत्म करने का ये सबसे बढ़िया तरीका है. और अगर आपको कोई सिंक ना मिले, तो आप एक हैंड सैनिटाइजर, जिसमें अलकोहॉल का स्तर ज़्यादा हो, का इस्तेमाल कर सकते हैं. और पूरी तरह सचेत रहने की कोशिश करें, कि आप अपने किटाणू कैसे पहला रहे हैं, या किटाणू कहां हो सकते हैं. जैसे कृप्या किसी पब्लिक ट्रांस्पोर्ट का इस्तेमाल करने के बाद अपना चहरा ना चुएं, पर इसका भी ध्यान रखना होगा कि इस नए वाइरस पर शोध पराबर बदल रही हैं, और डॉक्टर्स इसके बारे में नई बातें जान सकते हैं. उम्मीद है कि आपको कुरोना वाइरस नहीं होगा, पर क्या हो अगर पित्वी बद बाकी सब को ये हो जाए, और एक विश्व्यापी महमारी फैल जाए, हम ये कहानी अगले क्या हो अगर के लिए रहने देते हैं.